Morphological identification of model arthropod. Model arthropod के तौर पर हम स्पाइडर्स को स्टडी कर रहे हैं। स्पाइडर्स के अंदर हमने देखा कि इसके बॉडी पार्ट्स इंसेक्ट से फ़र्क होते हैं, इनके अंदर एंटीना मौजूद नहीं होता, इनके अंदर फोर पेयर्स ऑफ लेग्स मौजूद होते हैं। इस मॉड्यूल के अंदर हम देखते हैं कि जो स्पाइडर है वो रिप्रोड्यूस कैसे करता है और इसके रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स कौन से हैं। तो स्पाइडर्स के अंदर क्योंकि हमने ये डिस्कस किया कि सिक्स पेयर्स ऑफ लेग्स हुआ करते थे, उसमें से एक पेयर मॉडिफाई होके पेडिपेल्प के अंदर कन्वर्ट हुआ और ये जो पेडिपेल्प है ये मेल का जेनिटेलिया कहलाता है और ये रिप्रोडक्शन के अंदर हेल्प करता है। इसी तरीके से फीमेल के अंदर एपिगाइन मौजूद होती है जो कि वेंट्रल साइड जो एब्डोमेन की है वहाँ पे मौजूद है। अब जो एपीगाइन का जो स्ट्रक्चर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से मेल का जो पेडिपेल्प है ये मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर है जिसको टैक्सोनॉमिस्ट यूज़ करते हैं। तो ये एक ऐसा करेक्टर है जिसकी टेक्सोनॉमी के अंदर, ख़ासतौर पर स्पाइडर टेक्सोनॉमी के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आम तौर पर जो एक स्पीशीज़ है उसका जो जेनिटेलिया का स्ट्रक्चर है ये किसी दूसरी स्पीशीज़ से रिजेंबल नहीं करता, इसका स्ट्रक्चर यूनिक होता है। इसी वजह से इस करेक्टर को टैक्सोनॉमिस्ट यूज़ करते हैं for the identification of species. अब मुख्तलिफ स्पीशीज़ के अंदर जो एपीगाइन है उसके अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी मौजूद होती है। अब स्पाइडर्स जो है रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं? जब स्पाइडर्स ने रिप्रोडक्शन करनी होती है तो सबसे पहले जो मेल है वो अपना मेट तलाश करता है, यानी फीमेल को तलाश करता है। उसके लिए वो क्या करता है, कैसे तलाश करता है कि हर जो स्पीशीज़ की फीमेल है वो ख़ास किस्म के केमिकल्स प्रोड्यूस करती हैं जिनको कहते हैं फेरोमोन्स। मेल्स इन फेरोमोन्स को डिटेक्ट करते हुए अपनी स्पीशीज़ की जो फीमेल है उसको तलाश करता है। उसके बाद क्या होता है कि जो मेल है वो अपने स्पर्म्स को एक स्पर्म सैक के अंदर या एक वेब के अंदर, वेब शीट के अंदर डिपॉजिट करता है और उसको अपने पेडीपैल्प से कैरी करता है। उसके बाद ये जो मेल है ये फीमेल को अप्रोच करता है और ये जो पेडीपैल्प के ज़रिए ये जो स्पर्म्स हैं उनको फीमेल के स्पर्म स्टोरिंग स्ट्रक्चर के अंदर इंट्रोड्यूस करता है। उसके बाद फीमेल के अंदर जब फर्टिलाइजेशन होती है तो फीमेल एग सैक प्रोड्यूस करती है। अब ये जो एग सैक है इसके अंदर एग्स की जो तादाद है वो वेरी करती है, ये स्पीशीज टू स्पीशीज वेरी करती है। इसकी तादाद हंड्रेड से लेके थाउजेंड्स तक हो सकती है। उसके बाद ये भी देखने में आया है कि जैसे जैसे टाइम गुजरता है, एक फीमेल की एज बढ़ती है, तो शुरू में अगर एक एग सैक के अंदर एग की तादाद ज़्यादा थी तो बाद में जो वो एग सैक्स प्रोड्यूस करती है उसके अंदर एग्स की तादाद आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाती है। ये भी देखने में आया है कि एक स्पाइडर जब अपना लास्ट एग सैक जो है प्रोड्यूस करती है तो उसके बाद उसकी डेथ हो जाती है। तो इस तरीके से फीमेल रिप्रोड्यूस करती है कि सबसे पहले एक मेल अपने फेरोमोन्स के ज़रिए फीमेल्स को तलाश करता है, उसके बाद वो अपना जो स्पर्म है वो एक सैक के अंदर या एक शीट के ऊपर रिलीज करता है, उसको अपने पेडिपैल्प से कैरी करता है। पेडिपैल्प से कैरी करने के बाद वो उसको ट्रांसफ़र करता है फीमेल की बॉडी के अंदर, एग सैक प्रोड्यूस होता है और उससे आगे यंग वंस प्रोड्यूस होते हैं।